अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको सिंपल सूट या kurti कटिंग करने में काफ़ी दिक्कत होती है या वो आसान तरीके से नहीं कट कर पाते हैं या उनको कट करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो आज की वीडियो में मैं ऐसा मेथड बताऊंगा ताकि आपको एक ही बार में समझ में भी आ जाएगा और आप बहुत ही आसान तरीके से किसी भी साइज की कुर्ती या सूट को कटिंग कर लेंगे। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस कुर्ती को हम इस मेजरमेंट से कटिंग करने वाले हैं और ये जो मेजरमेंट लिया गया है वो दूसरे कुर्ती से लिया गया है। तो अगर आप भी दूसरे कुर्ती से मेजरमेंट लेकर कटिंग करना चाहते हैं तो आपको उसमें कुछ भी बदलना नहीं है। अगर उनकी कुर्ती परफेक्ट फिट है तो जैसा आपने नाप लिया है वैसा सेम आपको कटिंग कर देना है, उसमें कुछ भी बदलने की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए इसको कटिंग कैसे करना है और कैसे इस कपड़े को हम बिछाएंगे वो देखते हैं। तो एक बार समझ लीजिएगा कि जो हमारा कपड़ा है उसमें दोनों पल्ले हम डबल फोल्ड में बैठेगा कि नहीं वो कैसे समझेंगे। उसको समझने के लिए आपको क्या करना है, जो भी आपकी सूट की निचले हिस्से की मेजरमेंट है, यानी कि इसमें बयालीस इंच है तो बयालीस इंच के आधा होता है इक्कीस इंच जो घेर होता है वो, तो ऐसे करके आपको माप लेना है। इसमें मार्जिन भी चाहिए, तो ये जो है साढ़े बाईस इंच है, लगभग डेढ़ इंच की मार्जिन है, तो इसमें हमारा दोनों पल्ला आसानी से बैठ जाएगा। ठीक है, तो इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इसको हम फिर से एक बार फोर फोल्ड करेंगे, तभी जाकर हमारा दोनों बैक और फ्रंट का पल्ला एक ही साथ कट जाएगा। देखिए ऐसा अच्छे से बैठा लेना है आपको, इस तरीके से आपको परफेक्ट बैठा लेना है। बैठाने के बाद आपको एक सीधा लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देना है ऐसा। देखिए खुला भाग हमारा इधर पे है तो ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद हम इस तरीके से टेप रखेंगे, ध्यान से समझिएगा मैं क्या क्या कर रहा हूँ, इस तरीके से, ठीक है। और लेंथ हमारा थर्टी एट इंच है तो इसको हम फोर्टी इंच पे निशान लगाएंगे, दो इंच एक्स्ट्रा करके, यानी जो डेढ़ इंच है वो नीचे मार्जिन चला जाएगा और आधा इंच हमारा शोल्डर में मार्जिन चला जाएगा, ठीक है, ऐसे। उसके बाद ध्यान से समझते चलिएगा, एक निशान जो है हम लगा देंगे चौदह इंच पे ऐसा, और एक निशान हिप का लगाएंगे, आपके आपके हिसाब से लगा लेना है निशान, ठीक है, साढ़े इक्कीस इंच पे, ये बाईस इंच पे भी आप लगा सकते हैं। और एक निशान आपको लगाना है नौ इंच पे, ये तीन निशान आपको लगाना है, नौ इंच, चौदह इंच और साढ़े इक्कीस से लेकर साढ़े बाईस इंच पे, ऐसा निशान लगा दिया हमने। अब हम दो निशान लगा देंगे ताकि हमारा लाइन जो है वो सीधा हो।
ये टेप को हम रखेंगे साइड में। ये हमारा चेस्ट का निशान है, ये हमारा कमर का निशान है और ये हमारा हिप का निशान हो गया और ये हमारा घेर का निशान हो गया। ठीक है, ध्यान से समझिएगा। नेक की चौड़ाई इसके हिसाब से 2.25 हम कर देते हैं। शोल्डर जो है हमारा तेरह इंच है, तो इसको हम सात इंच रखते हैं, यानी आधा इंच थोड़ा सा मार्जिन भी देंगे। ठीक है, उसके बाद आर्म होल की मेन है, आर्म होल हमारा पंद्रह इंच है, तो चेस्ट के छठे भाग के हिसाब से ले लेंगे हम। ठीक है, साढ़े छः इंच कर देते हैं एग्जाम्पल के लिए। ये अड़तीस इंच है तो सवा छः इंच ही होगा, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। ये निशान ऐसे लगा देंगे और ये निशान यहाँ पे हम ऐसे लगाएंगे। ठीक है, और एक निशान हम यहाँ पे आधा इंच बाहर करके लगा देंगे और एक निशान यहाँ पे अंदर करके लगा देंगे। देखिएगा इसको ध्यान से समझिएगा, ऐसे और ऐसे, समझ गए? इतना समझ में आ गया। अब शोल्डर आप डाउन कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। अगर डाउन करते हैं हम शोल्डर को तो आधा इंच और इसको नीचे ले लेंगे और इसको हम शोल्डर आधा इंच डाउन कर देंगे। ठीक है, ऐसे साढ़े नौ इंच, यहाँ पे साढ़े आठ इंच और यहाँ पे सवा दस इंच। ठीक है, ये हमारा निशान होगा और यहाँ पे भी सवा दस इंच। थोड़ा सा हम यहाँ पे कर्व शेप दे देंगे। इस तरीके की अगर आपके पास स्केल है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं है। क्या करना है आपको, यहाँ से आधा इंच माइनस करके यहाँ पे निशान लगाना। जैसे कि यहाँ पे हुआ साढ़े नौ इंच, तो यहाँ पे हम नौ इंच पे निशान लगा देंगे या सवा नौ इंच पे निशान लगा देंगे। ठीक है, और ये दोनों को ऐसे ले लेंगे। अब इसको हम यहाँ पे जो ये वाला भाग है इसको हम ऐसा राउंड कर देंगे, ऐसा। ये हमारा बैक हुआ और ये हमारा फ्रंट हुआ।
ठीक है, ये फ्रंट और ये बैक। अब इस तरीके के हम कर्व शेप वाले स्केल ले लेंगे, ऐसे लेंगे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा राउंड देना है आपको और फिर यहाँ पे इस तरीके से। ध्यान से देखिएगा किस तरीके से मैं इसको कट कर रहा हूँ और जो शेप मैंने दिया है उसी शेप के अकॉर्डिंग आपको कटिंग भी करना है, ठीक है। सब कुछ क्लियर है। अब यहाँ पे हम फ्रंट की गला लेंगे। फ्रंट की गला आप कोई भी दे सकते हैं, ऐसे में सात इंच आना चाहिए। हाँ, अगर डीप रखते हैं तो, और नहीं तो पाँच छः इंच भी चलेगा। हम इसमें छः इंच कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे सवा दो किया है, यहाँ पे भी सवा दो कर देंगे। ये फ्रंट की गला होगा हमारा। और इसमें जो भी आपको शेप देना है वो शेप आप दे सकते हैं। मैं ये वाला शेप इसमें दे दिया हूँ, ठीक है। उसके बाद बैक का गला हम इसमें रखेंगे तीन इंच सिर्फ। पूरा कंप्लीट हो चुका है कटिंग करने के लिए, अब इसमें कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है। तो इसको हम कट कर लेते हैं। अब यहाँ पे जो भी आपको मार्जिन मन हो उसके हिसाब से आप निशान लगा देना। हमारा बैक का पल्ला कट चुका है, इसको हम ऐसा खोलेंगे और इसको रख देंगे हम साइड में, ओके। फिर इसको हम डबल फोल्ड कर देंगे, समझिएगा, परफेक्ट। समझ में आ गया। अब हम बाजू कटिंग करेंगे, वो भी बहुत आसान विधि से। आप बाजू को ऐसे में भी कट कर सकते हैं और ऐसे में भी कट कर सकते हैं, कपड़े के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसा कपड़ा है आपका। अच्छा, कपड़ा देख लीजिए इसमें कि टोटल कितना कपड़ा लगा, तो 40 इंच उधर था, यानी एक मीटर उधर था, इधर टोटल डेढ़ मीटर कपड़ा लगा है, ठीक है, देख लीजिए। अब बाजू की लंबाई हमारा जो है वो पाँच इंच है, तो पाँच इंच के जगह पे आधा इंच ऊपर की मार्जिन और एक इंच नीचे की मार्जिन, तो साढ़े छः इंच हम रखेंगे, साढ़े छः से सात इंच ऐसा। और यहाँ से एक हम साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे ऐसा। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये वाला पल्ला लेंगे, मैं टोटली शॉर्टकट बता रहा हूँ। इसको ऐसा यहाँ से आधा मोड़ देंगे इतना इंच, इसको यहाँ पे रखेंगे, देखिएगा ध्यान से, ऐसा रखेंगे और इसको ऐसा कर देंगे, ठीक है, ऐसा ऐसा, समझ में आया। ये यहाँ पे निशान लगेगा, ये यहाँ पे निशान लगेगा, देख लीजिए। अब इसको हम यहाँ से ऐसा, हो गया। देखिए दोनों निशान लग गया। अब हमारा जो ये बॉटम है ओपनिंग ये छः इंच है, छः इंच प्लस जो मार्जिन इधर पे बचा हुआ है वो मार्जिन हम इधर पे ले लेंगे, ठीक है। और एक इंच इधर से हम माइनस करेंगे। क्यों माइनस करेंगे अभी मैं बताऊंगा आपको। थोड़ा सा आप स्लीव्स को बड़ा ही रखें और इसको ऐसा मोड़ दें और ऐसा कट कर दें, ठीक है। देखिए अब इसको हम ऐसा रखेंगे। तो इस तरीके से आप किसी भी साइज की सिंपल और आसान तरीके से kurti कटिंग कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज फॉलो कर लीजिएगा और आगे आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए वो भी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, जो भी प्रॉब्लम आपका होगा। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।